Gyan Mantra home remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि हरियाली अमावस्या के दिन आप लोग क्या-क्या उपाय और टोटके कर सकते हैं जिससे कि आपकी सारी दिक्कतें और परेशानियां दूर हों। अमावस्या हिंदू पंचांग के अनुसार महीने की तीसवीं और कृष्ण पक्ष की अंतिम तिथि होती है। उस दिन आकाश में chandrma दिखाई नहीं देता। रात्रि में सर्वत्र गहन अंधकार छाया रहता है। इस दिन का ज्योतिष एवं शास्त्र में अत्यधिक महत्व दिया गया है। हर अमावस्या को घर के कोने-कोने को अच्छी तरह से साफ कर ले। सभी प्रकार का कबाड़ निकाल कर बेच दे। इस दिन सुबह शाम घर के मंदिर और तुलसी पर दिया अवश्य ही प्रज्वलित करें। इससे घर में कलह कलेश नहीं होता और घर में से दरिद्रता भी दूर होती है। सावन की अमावस्या वाले दिन आप लोग धन लाभ के लिए पीली त्रिकोण आकृति की पताका विष्णु मंदिर में ऊंचाई वाले स्थान पर हर प्रकार से लगाएं और वहां पर लगातार वह याद रहे कि वह लहराती रहे तो आपका भाग्य शीघ्र ही चमक जाएगा। लगातार स्थायी लाभ हेतु यह ध्यान रखें कि डंडा वहां लगा रहना चाहिए है, उसे आप समय-समय पर स्वयं बदल भी सकते हैं। अमावस्या को गहरे गड्ढे या कुएं में एक चम्मच दूध डालें। इससे कार्यों में बाधाओं का निवारण होता है। इससे अतिरिक्त अमावस्या को आजीवित जो दूध में धोकर बहाएं, आपका भाग्य सदैव आपका साथ देगा। अमावस्या के दिन शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग पर कच्चा दूध, शहद एवं जल में काले तिल मिलाकर उन्हें चढ़ाएं। इससे रोग दूर होते हैं, आकर्षक व्यक्तित्व प्राप्त होता है। अमावस्या पर भगवान शिव को चावलों की खीर अथवा शिवलिंग पर अक्षत भी अवश्य ही चढ़ाने चाहिए हैं। अमावस्या के दिन शनिदेव पर कड़वा तेल, काले उड़द, काले तिल, लोहा, काला कपड़ा और नीला पुष्प चढ़ाने से शनिदेव की प्रसन्नता प्राप्त होती है और उनकी असीम कृपा आप लोगों के ऊपर सदैव बनी रहती है। अमावस्या वाले दिन सुबह और शाम के वक्त घर में दीवा प्रज्वलित अवश्य ही होना चाहिए है। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।